नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो हम लोग 2017 में जो आपके NTPC CBT 2 में 9 शिफ्ट में GK के प्रश्न पूछे गए थे, उन प्रश्नों को डिस्कस कर रहे थे। तो पार्ट एक में हम लोगों ने 100 प्रश्नों को ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है और इस वीडियो में भी हम लोग NTPC CBT 2 में 2017 में जो आपके 100 और GK के प्रश्न पूछे गए थे, उन सभी प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi पर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी के ऊपर डेली मेरी फ्री लाइव क्लास होती है। तो इस समय जो 12 बजे वाली क्लास चल रही है, इसमें हम लोग टॉपिक वाइज करंट अफेयर कर रहे हैं। बाकी रात में जो आपकी 10 बजे वाली क्लास है, इसमें आपके डेली 100 GK के प्रश्नों का लाइव टेस्ट होता है। तो अगर आप किसी भी प्रकार के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन फ्री लाइव क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी अनअकैडमी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करिए और आप मुझे अनअकैडमी पर इस कोड को यूज करते हुए फॉलो कर सकते हैं। अनअकैडमी के ऊपर बहुत सारे एग्जाम के लिए कोर्सेज ऑलरेडी अवेलेबल हैं, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी एक सिस्टमेटिक वे में करना चाहते हैं तो सिंपली आप इस नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और अनअकैडमी के ऊपर जितने भी कोर्स हैं उस पर आप मैक्सिमम डिस्काउंट भी अवेल कर सकते हैं। 24 तारीख को एक बहुत बड़ा अल्ट्रा कॉम्बैट होने वाला है अनअकैडमी के ऊपर, तो अगर आप यहाँ पर इस टेस्ट में शामिल होते हैं तो आप अनअकैडमी की तरफ से डेल का लैपटॉप, सैमसंग का मोबाइल, फिटबिट की वॉच, अमेजन वाउचर या फिर अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन को जीत सकते हैं। तो सिंपली आपको नीचे पिन कमेंट में एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करिए और कोड यूज करिएगा KV10 और इस कोड के साथ में आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि 1915-16 में स्थापित होम रूल लीग की सहायक इकाइयों के रूप में काम किया था। तो अगर हम लोग होम रूल लीग की बात करते हैं तो ये आपके इंडियन नेशनल कांग्रेस की सहायक इकाई के रूप में काम किया था। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो अप्रैल 1916 में एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा बेलगाम कर्नाटक में इसकी स्थापना हुई थी, तो ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश टाइगर रिजर्व ने NatWest group earth heroes award 2021 जीता है। तो ये प्रश्न वैसे 2016 का था, बस मैंने इसको 2021 के साथ में रिप्लेस कर दिया है। तो ध्यान रखिएगा 2021 में जो अर्थ हीरोज अवार्ड है ये आपके सतपुड़ा टाइगर रिजर्व ने जीता है। किसने जीता है? सतपुड़ा ने। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। वहीं पर अगर आपसे अर्थ गार्जियन अवार्ड के बारे में पूछा जाए तो ये पुरस्कार जीता है केरल के पेरम्बिकुलम टाइगर रिजर्व ने। तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, अर्थ हीरोज अवार्ड जीता है सतपुड़ा ने और अर्थ गार्जियन अवार्ड जीता है पेरम्बिकुलम टाइगर रिजर्व ने।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से वेद में बीमारी का इलाज है? तो बीमारी के इलाज की बात करते हैं, ये आपको अथर्ववेद में देखने को मिलेगा, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हमारा जो भारतीय रेलवे का नेटवर्क है ये लगभग कितने स्टेशन को आपस में कनेक्ट करता है? तो हमारे देश में वैसे तिहत्तर सौ के आसपास रेलवे स्टेशन है और अगर हम लोग निकटतम उत्तर के साथ में जाएं तो यहाँ पर आठ हज़ार रेलवे स्टेशन हो जाएगा करेक्ट, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि हबल का जो नियम है ये आपके किससे संबंधित है? तो हबल का जो नियम है ये आपके खगोल विज्ञान यानी कि एस्ट्रोनॉमी से जुड़ा हुआ है। तो इस प्रश्न के लिए ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नदी द्वीप माजुली जो भारत का पहला और एकमात्र जिला बन गया है यह कहाँ पर स्थित है? तो माजुली की बात करें ये आपके ब्रह्मपुत्र नदी में देखने को मिलेगा और असम राज्य में ये स्थित है, तो ऑप्शन डी होगा यहाँ करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डैश डैश माउस पर क्लिक करने से एमएस वर्ड में टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के साथ काम करते हुए डिफ़ॉल्ट रूप से पूरे पैराग्राफ का चयन किया जाता है। तो सिंपली अगर आपने कभी भी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का यूज़ किया हो तो मान लीजिए यहाँ पर पैराग्राफ के ऊपर मैं तीन बार अपने माउस से क्लिक करता हूँ तो ये पूरा जो आपका टेक्स्ट है ये हो जाएगा सेलेक्ट, और इसके लिए तीन बार माउस पर आपको क्लिक करना होगा, यानी कि ट्रिपल होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंतरराष्ट्रीय फुटबॉल स्टार ब्राजील का है? तो ब्राजील के फुटबॉल खिलाड़ी की बात पूछी गई है, इनका नाम है नेमार जूनियर। क्या नाम है? नेमार नाम है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मतलब क्या है? तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मतलब होता है world wild life fund for nature. तो यहाँ पर इस प्रश्न के लिए ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो 29 अप्रैल 1961 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा द्वीप है जो कि हमारे लक्षद्वीप के समूह से संबंधित नहीं है? तो लक्षद्वीप द्वीप समूह जो है वो आपको अरब सागर में मिलेगा, तो इसमें आपको मिनिकॉय मिल जाएगी, कवारत्ती यहाँ पर मिलेगी, अमीनी मिल जाएगी। लेकिन अगर हम लोग नील द्वीप की बात करते हैं तो ये आपको अंडमान और निकोबार में मिलेगा। तो इस प्रश्न के लिए ऑप्शन सी होगा करेक्ट। हालांकि अब ये जो नील द्वीप है इसका नाम बदल दिया गया है और इसका नया नाम हो चुका है शहीद द्वीप, तो ये भी ध्यान रखेंगे, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि डैश डैश एक सामान्य बिटमैप आधारित फाइल एक्सटेंशन का प्रकार नहीं है। तो अगर हम लोग बात करते हैं नीचे के तीनों की, तो ये तीनों इमेज से जुड़े हुए हैं।
जबकि अगर हम लोग ओडीटी की बात करते हैं तो ये आपका फाइल एक्सटेंशन नहीं है, इसका मतलब होता है ओपन डॉक्यूमेंट टेस्ट। क्या है? ओपन डॉक्यूमेंट टेस्ट इसका पूरा नाम है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो रॉलेट एक्ट की बात करते हैं, ये पारित हुआ था 1919 में। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगर आप भारत के किसी राज्य के राज्यपाल बनना चाहते हैं तो आपकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो राज्यपाल बनना है, राष्ट्रपति बनना है, उपराष्ट्रपति बनना है, इसके लिए आपकी एज होनी चाहिए 35 ईयर न्यूनतम। ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि लोकसभा के संदर्भ में leader of house dash dash को संदर्भित करता है। तो लीडर ऑफ हाउस की अगर हम लोग बात करते हैं तो या तो प्रधानमंत्री लीडर ऑफ हाउस होता है या फिर एक मंत्री जिसको प्रधानमंत्री के द्वारा नामित किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम लोग वर्तमान में लोकसभा की बात करें तो पीएम मोदी साहब इस समय लीडर ऑफ हाउस हैं। वहीं पर अगर हम लोग राज्यसभा की बात करते हैं तो हमारे जो कपड़ा और उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल साहब, वो आपके लीडर ऑफ हाउस हैं। तो ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ट्रॉपिज्म का संदर्भ किससे है? तो अगर हम लोग ट्रॉपिज्म की बात करते हैं तो आपके पौधों की जो एक दिशात्मक ग्रोथ होती है, यानी कि जो आपके पौधे की डायरेक्शनल ग्रोथ होती है, उसी को ट्रॉपिज्म कहा जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हमारे देश में जो आपके पेमेंट बैंक हैं, इनका कौन सा काम नहीं है? तो देखिए, पेमेंट बैंक की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप पैसे जमा कर सकते हैं, बिल्कुल सही है। अगर आपके पैसे यूट्यूब से या विदेश से आ रहे हैं तो वो सुविधा भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आपको यहाँ पर बीमा उत्पाद भी मिलेंगे, लेकिन जितने भी हमारे पेमेंट बैंक हैं वो उधार पैसे नहीं देते हैं, तो ध्यान रखेंगे, ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अब आपके लिए एक प्रश्न है, नीचे कमेंट में मुझे आप ये बताइएगा कि भारत का पहला पेमेंट बैंक कौन सा है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी का पलायन वेग कितना है। इसका सिंपल सा मतलब है कि अगर आपको किसी चीज़ को उठा करके फेंकना है कुछ इस प्रकार से कि वो लौट करके वापस पृथ्वी पर मत आए, तो कितनी स्पीड में आप उसे फेंकेंगे। तो अगर आप किसी वस्तु को 11.2 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से फेंक देते हैं तो वो आपके स्पेस में चली जाएगी, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इंदिरा नूई, जो कि हमारी एक भारतीय उद्यमी है, ये आपकी किस कंपनी से जुड़ी थी? इंदिरा नूई की बात करें तो ये पेप्सिको की पूर्व सीईओ रही हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो पेप्सिको कंपनी की बात करें, ये अमेरिका की कंपनी है और वर्तमान में रमोन लागुआर्ता इसके सीईओ हैं। तो इंदिरा नूई इनसे पहले थी। ऑप्शन यहाँ पर बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करता है? तो राज्य का नाम हो जाएगा हरियाणा। यहाँ पर आप लोग मैप में देखिए, ये देखिए ये हरियाणा है, तो ये कोई भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करता है, यानी कि ऑप्शन हमारा बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी तरंग की विशेषता नहीं है? तो देखिए जो हमारी तरंग होती है उसमें आपका तरंग दैर्घ्य होता है, आयाम भी होता है, फ्रीक्वेंसी भी होती है, लेकिन तरंग में मीडियम नहीं होता है। मीडियम एक ऐसा साधन है जिसमें आपकी तरंग ट्रैवल करती है, तो मीडियम तरंग की विशेषता नहीं होती है। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इलेक्ट्रॉनों से संबंधित जो एंटीमैटर कण होते हैं इन्हें क्या कहा जाता है? तो इन एंटीमैटर कण को कहा जाता है पॉजिट्रॉन। क्या नाम इसका है? पॉजिट्रॉन इसका नाम है। कार्ल डी एंडरसन के द्वारा इसकी खोज की गई थी, तो यहां पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारा जायरोस्कोप होता है इसके सिद्धांत का उपयोग किसमें नहीं किया जाता है? तो पुराने Computer माउस में इसका यूज होता था, स्मार्टफोन में यूज होता है, रेसिंग कार में भी होता है, लेकिन जो हमारे इंकजेट प्रिंटर होते हैं इसमें जायरोस्कोप के सिद्धांत का यूज नहीं होता है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध बृहदेश्वर का जो मंदिर है वो आपको कहाँ पर मिलेगा? तो बृहदेश्वर का मंदिर हम लोग वैसे भी कई बार पढ़ चुके हैं, ये तमिलनाडु में है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अब आपको ध्यान रखना है कि बृहदेश्वर का जो मंदिर है उसका निर्माण राजा चोला प्रथम ने करवाया था, और जो हमारे ग्रेट लिविंग चोला मंदिर के स्मारक हैं उसमें बृहदेश्वर का मंदिर शामिल है। अगला प्रश्न है कि डैश डैश झील एशिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झीलों में से एक है, तो इस झील का नाम उलर है। और अगर आपसे एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील पूछा जाए यानी कि भारत की, तो इसका नाम है लेक सांबर, जो कि है राजस्थान में। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन डी होगा यहाँ करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एक बुनियादी Computer प्रणाली के परिधीय उपकरणों में शामिल क्या नहीं है? तो देखिए इसमें आपका मॉनिटर भी आएगा, कीबोर्ड भी आएगा, प्रिंटर भी आएगा, लेकिन जो पेरिफेरल डिवाइस है उसमें आपका सीपीयू शामिल नहीं होता है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारी पहली लोकसभा गठित हुई थी उन्नीस सौ बावन में, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इस लोकसभा के जो हमारे अध्यक्ष हैं, नाम इनका है जीवी मावलंकर। क्या नाम है? जीवी मावलंकर इनका नाम है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस वंश के शासकों को सुल्तान नहीं कहा गया था? तो सुल्तान की अगर हम लोग बात करते हैं तो गुलाम वंश, तुगलक, खिलजी, लोदी, इन सभी वंश के शासक जो थे वो सुल्तान कहलाते थे, लेकिन मुगल वंश के शासक सुल्तान टाइटल नहीं लिए थे, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस प्रजाति को काश्मीर हिरण भी कहा जाता है? तो ये जो प्रजाति है इसका नाम है हंगुल। क्या नाम है? हंगुल इसे कहा जाता है, या फिर इसे आप लोग काश्मीरी स्टैग भी कहेंगे। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। वहीं पर अगर हम लोग संगाई की बात करते हैं तो ये आपके मणिपुर का है। बारहसिंघा की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हमारे उत्तर प्रदेश और एमपी का है। उसी प्रकार से एक ब्लैक बक होता है जिसे आप लोग चिंकारा कहते हैं, तो ये पंजाब का है, राजस्थान का है और आपके है तेलंगाना का। तो ये जरूर ध्यान रखेंगे, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कोपा अमेरिका 2021 फुटबॉल चैंपियनशिप किस टीम ने जीती थी? तो ये प्रश्न वैसे पूछा गया था 2016 का, बस मैंने इसको रिप्लेस कर दिया है। तो ध्यान रखिएगा 2021 में ये जो टूर्नामेंट है इसको अर्जेंटीना ने जीता है और हराया किसको? तो ब्राजील देश को इन्होंने हराया था। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रेल टेल कॉरपोरेशन क्या है? तो रेल टेल कॉरपोरेशन की बात करते हैं, ये हमारे भारतीय रेलवे की एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, यानी कि सरकारी कंपनी है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित विकल्पों में से पेशेवर भारतीय निशानेबाज को आपको पहचानना है। तो अगर हम लोग निशानेबाज की बात करते हैं तो इनका नाम है अंजलि भागवत। क्या नाम है? अंजलि भागवत नाम है। सुधा सिंह की और ललिता बाबर की बात करें तो ये दोनों हमारे रनर हैं। शिवानी कटारिया की बात करते हैं तो ये आपके स्विमर के प्लेयर हैं। तो यहाँ पर फिलहाल सी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन इंडियन नेवल शिप अरिहंत का सबसे उपयुक्त वर्णन है? तो आईएनएस अरिहंत की बात करते हैं, ये हमारे देश की एक सबमरीन है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो 26 जुलाई 2009 को इसे लॉन्च किया गया था विशाखापट्टनम में। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा सबमरीन करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो आपका टोटल सोलर एक्लिप्स है, यानी कि पूर्ण सूर्य ग्रहण है, ये कब होता है? तो सूर्य ग्रहण के लिए जैसे यहाँ पर सूर्य है, बीच में अगर आपका चंद्रमा आता है पृथ्वी के, तो इस स्थिति में आपका लगता है सूर्य ग्रहण। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख ये देख सकते हैं यहाँ पर सूर्य है, ये हमारी पृथ्वी है और बीच में जब चंद्रमा आता है तो इसी समय आपको सोलर एक्लिप्स देखने को मिलेगा। ऑप्शन यहाँ पर सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा साहित्य है जो कि संस्कृत में नहीं लिखा गया है? तो इसे तो आप लोग नाम से ही समझ सकते हैं, रत्नावली, राजतरंगिणी, मेघदूत, ये सारे संस्कृत में हैं। लेकिन तिरुक्कुरल की बात करें तो ये आपके तमिल भाषा में लिखी गई पुस्तक है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारी हाइपोथैलेमस नाम की ग्रंथि होती है ये कहाँ पर पाई जाती है? तो हाइपोथैलेमस जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथि है, ये आपको ब्रेन में देखने को मिलेगी। कहाँ पर? आपके ब्रेन में ये मौजूद होती है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का गठन किस साल किया गया था? तो इसरो की बात हो रही है। इसरो का गठन 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। पहले इसके अध्यक्ष बने थे हमारे विक्रम साराभाई और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं उनका नाम एस सोमनाथ है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रेल वायर इनमें से किससे संबंधित है? तो रेल वायर की बात करें, आपने रेलवे स्टेशन पर फ्री वाईफाई सुविधा के बारे में सुना होगा। तो जो रेलवे की ब्रॉडबैंड सेवा है उसकी सप्लायर रेल वायर ही है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश ने यूके के शासन को औपचारिक रूप से वर्ष 1986 में समाप्त कर दिया था? तो ये जो देश है इसका नाम है ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया के ऊपर जो यूके का शासन था वो 1986 में समाप्त होता है, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। बाकी मालदीव की बात करें तो ये 1965 में आज़ाद होता है, श्रीलंका 1948 में आज़ाद होता है और कनाडा अठारह सौ सड़सठ में आज़ाद होता है। सारे यूके की कॉलोनी थी। अगला प्रश्न है कि येलोफिन ट्यूना किस देश का राष्ट्रीय पशु है? तो येलोफिन ट्यूना की बात करते हैं, ये हमारी एक मछली है और मालदीव का ये राजकीय पशु है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी नदी श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है? तो श्रीलंका की जो सबसे नदी लंबी नदी है उसका नाम महावेली गंगा है। क्या नाम है? महावेली गंगा। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत की किस देश के साथ सबसे बड़ी स्थलीय सीमा है? तो हमारी जो सबसे बड़ी स्थलीय सीमा है वो आपको पाकिस्तान के साथ में देखने को मिलेगी, सॉरी जी बांग्लादेश के साथ में है, सी ऑप्शन होगा। बांग्लादेश के साथ में हमारी सबसे बड़ी स्थलीय सीमा है जो कि 4016 किलोमीटर है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। 4096 है, ठीक है, 4096 किलोमीटर है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी बांग्लादेश होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य है जो कि म्यांमार के साथ सीमा नहीं बनाता है? तो म्यांमार की अगर हम लोग बात करें तो इससे आपका अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम सारे बनाते हैं, लेकिन त्रिपुरा इससे सीमा साझा नहीं करता है। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। अगला प्रश्न है कि लेडी विद ए लैम्प किसे कहा जाता है? तो लेडी विद ए लैम्प की बात करते हैं, ये हमारी फ्लोरेंस नाइटिंगेल को कहा जाता है, जिनका जन्म 12 मई को हुआ था। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो आपके लोहे में जंग यानी कि मोर्चा लगता है, जिसे आप लोग रस्ट कहते हैं, वो किसका उदाहरण है? तो लोहे में जो जंग लगना है ये हमारे एक केमिकल चेंज का उदाहरण होता है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो होता क्या है कि मान लीजिए ये हमारा आयरन है, तो अगर आप इसे खुले में रखते हैं तो ये आपके जल से और ऑक्सीजन के साथ में अपक्रिया करता है और यहाँ पर ये बनाता है फेरिक ऑक्साइड और इसके साथ में आपके होते हैं जल के अणु। तो यही हमारा जंग का फार्मूला होता है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद होता है तो इस स्थिति में निर्णय लेने का अधिकार किसके पास में है? तो निर्णय लेने का जो अधिकार है ये सुप्रीम कोर्ट के पास में होता है आर्टिकल 71 के अंतर्गत। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत और पाकिस्तान के द्वारा हस्ताक्षरित सिंधु जल संधि कब हुई थी? तो ये जो सिंधु नदी जल समझौता है ये हुआ था 1960 में। कब हुआ था? 1960 में। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। आपको ध्यान रखना है कि ये समझौता कराची में 19 सितंबर 1960 को साइन किया गया था। हमारे देश की तरफ से पीएम नेहरू थे और पाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे अयूब खान, जिनके बीच में यह समझौता हुआ था। तो ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में सबसे लंबी रेलवे सुरंग कौन सी है? तो सबसे लंबी रेलवे सुरंग की बात करते हैं, ये आपकी है पीर पंजाल सुरंग। कौन सी है? पीर पंजाल सुरंग है। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो आपको ध्यान रखना है ग्यारह दशमलव दो वन किलोमीटर इसकी लंबाई है और ये भारत की सबसे लंबी रेलवे सुरंग है। अगला प्रश्न है कि रेड डेटा बुक, जिसे रेड लिस्ट भी कहा जाता है, ये आपका क्या है? तो रेड डेटा बुक की बात करते हैं तो जो भी हमारे एनिमल और प्लांट हैं उनके इंडेंजर्ड स्पीसीज का यह एक डिटेल डॉक्यूमेंट है। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो ये जो लिस्ट है इसको आईयूसीएन के द्वारा तैयार किया जाता है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय भूभौतिकीय अनुसंधान संस्थान यानी कि नेशनल जियोफिजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो ये आपको मिलेगा हैदराबाद में। कहाँ है? हैदराबाद में है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा, बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सचिन तेंदुलकर ने किस अंग्रेजी देश के लिए खेला था? तो सचिन तेंदुलकर की बात करें उन्नीस सौ बानवे में इन्होंने ब्रिटेन के क्रिकेट क्लब यॉर्कशायर की तरफ से खेला था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक पौधे से संबंधित उत्पाद नहीं है? तो देखिए जूट की बात करें, रबड़ की बात करें, टीक की बात करें, ये सारे हमको पौधे से मिलते हैं। लेकिन हनी की बात करते हैं तो ये आपके पौधे का उत्पाद नहीं है, इसको हमारी मधुमक्खियां बनाती हैं फूलों से। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो हमारे अर्थ का क्रस्ट है, क्रस्ट का मतलब है जो पृथ्वी का सबसे ऊपरी वाला लेयर है, इसमें दूसरा सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व क्या है? तो ध्यान रखिएगा सबसे ज्यादा मात्रा में आपको ऑक्सीजन मिलता है, दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा मिलता है सिलिकॉन और तीसरे नंबर पर है एल्यूमिनियम। तो मेटल में सबसे ज्यादा आपको एल्यूमिनियम मिलेगा, ये भी ध्यान रखिएगा, और नॉन मेटल में ऑक्सीजन सबसे ज्यादा मिलता है।
अगला प्रश्न है कि हैली का जो धूमकेतु है ये लगभग कितने वर्षों में एक बार दिखाई देता है? तो हैली धूमकेतु ये लास्ट टाइम आपको 1986 में दिखा था और अब छिहत्तर सालों के बाद 2061 में ये दिखेगा, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि महाराजा जय सिंह ने कितने शहरों में जंतर मंतर का निर्माण किया था? तो महाराजा जय सिंह के द्वारा टोटल पांच शहरों में जंतर मंतर का निर्माण किया गया था। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब आपको इसके बारे में यह भी ध्यान रखना है कि 1724 से 1735 के बीच में इनका निर्माण हुआ था। ये आपके पांच शहरों में बने थे, जयपुर, मथुरा, उज्जैन, दिल्ली और वाराणसी। जयपुर वाला जो जंतर मंतर है ये यूनेस्को के हेरिटेज में शामिल है, तो ये ध्यान रखेंगे। ऑप्शन यहाँ पर हमारा हो जाएगा जयपुर, पांच हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि उस्ताद अली हुसैन खान, जिनका हाल ही में निधन हो गया था, ये आपके कौन हैं? तो उस्ताद अली हुसैन खान की बात करें, ये हमारे सहनाई वादक हैं। कौन है? सहनाई के प्लेयर हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो बिस्मिल्लाह खान, इनका नाम सबसे पहले आता है सहनाई में। अनंतलाल हो गए, अली अहमद हुसैन खान हो गए, एस बलेस हैं, बिस्मिल्लाह खान के पुत्र हैं नजीम हुसैन, रघुनाथ प्रसन्ना हैं, भास्कर नाथ हैं, राजेंद्र प्रसन्ना हैं। तो ये सारे हमारे सहनाई के प्लेयर हैं। ऑप्शन डी होगा करेक्ट। स्वतंत्र भारत में पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो पहला आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था, यानी कि ऑप्शन बी होगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि टोटल चार सौ नवासी सीटों पर यह चुनाव हुआ था, जिसमें कांग्रेस पार्टी ने अकेले तीन सौ चौंसठ सीट इस चुनाव में जीती थी। अगला प्रश्न है कि हमारे संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि लोकसभा अध्यक्ष के पास में वीटो की समानता के मामले में एक निर्णायक वोट होगा और वह उसका प्रयोग करेगा? तो ये आपको आर्टिकल 100 में देखने को मिल जाएगा। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिसे आप लोग सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट कहते हैं, ये कब शुरू हुआ था? तो ये आंदोलन शुरू हुआ था 12 मार्च को। कब हुआ था? 12 मार्च 1930 को। और नमक कानून गांधी जी ने तोड़ा था 6 अप्रैल 1930 को। 24 दिनों की यात्रा थी ये, और इसमें टोटल इन्होंने 241 मील की दूरी तय की थी। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हमारे देश में जो डीजल के इंजन हैं वो कहाँ पर बनाए जाते हैं? तो डीजल के जो इंजन हैं वो आपके उत्तर प्रदेश के वाराणसी में बनाए जाते हैं, यानी कि डीजल लोकोमोटिव वर्क्स आपके वाराणसी में है। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो चितरंजन लोकोमोटिव वर्क जो कि आपके पश्चिम बंगाल में है, यहाँ पर बिजली के इंजन बनते हैं। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स की बात करते हैं तो ये आपको वाराणसी में मिलेगा। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल 2015 कहां पर आयोजित किया गया था? तो ये फेस्टिवल हमेशा ही यहीं पर होता है और ये स्थान है उड़ीसा का चंद्रभागा बीच। क्या है? चंद्रभागा बीच जो आपके उड़ीसा में है, यहीं पर इस सैंड आर्ट फेस्टिवल का आयोजन होता है। तो बी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जीव है जो कि पानी में आणविक ऑक्सीजन छोड़ता है? यानी कि पानी के स्वास्थ्य के लिए यह जीव काफी जरूरी होता है और इसका नाम है फाइटोप्लैंक्टन। ध्यान रखेंगे आप लोग कि जहां पर हमारे समुद्र में ठंडी और गर्म जलधाराएं मिलती हैं आपस में, वहां पर इनका जन्म होता है और इसीलिए जहां पर फाइटोप्लैंक्टन होते हैं वहां पर मछलियां भी आपको खूब मिलेंगी। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रेशम का जो उत्पादन है यानी कि सिल्क का जो प्रोडक्शन है ये कहाँ पर शुरू हुआ था? तो रेशम का जो उत्पादन है ये आपके चाइना देश में शुरू हुआ था नियोलिथिक पीरियड में। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रा का पूरा नाम क्या है? तो रा की अगर हम लोग बात करते हैं, ये हमारे देश की एक इंटेलिजेंट एजेंसी है और इसका पूरा नाम है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। क्या नाम है? Research and analysis wing. Samant Goel इस समय इसके हेड हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ग्रेट बियर किसका नाम है? तो ये आपकी कोई पीने वाली बियर नहीं है। ग्रेट बियर की बात करते हैं तो ये हमारा एक कॉन्स्टलेशन है यानी कि नक्षत्र होता है। नक्षत्र क्या होता है? तो आपने आसमान में देखा होगा कि जो हमारे तारे होते हैं वो आपको समूह में दिखाई देते हैं, यानी कि ऐसे गुच्छे में तारे, फिर कुछ खाली स्थान, फिर ऐसे गुच्छे में तारे। तो ये जो तारों का गुच्छा होता है इसी को नक्षत्र कहा जाता है। और आपने जो सप्तऋषि तारा मंडल देखा होगा उसी को कहा जाता है ग्रेट बियर। तो ऑप्शन सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वेब पेज पर वापस आने वाले उपयोगकर्ताओं की पहचान करने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर Computer के द्वारा प्रयोग किया जाता है कुकीज़ को। तो ये कुत्तों का बिस्कुट नहीं है, ये आपका एक प्रकार का डेटा होता है। जब आप किसी भी वेबसाइट पर विजिट करते हैं तो आपका जो Computer है इस डेटा को स्टोर कर लेता है और उसी के जरिए आपकी पुनः पहचान होती है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बंगाल सती विनियमन अठारह सौ उनतीस किस गवर्नर जनरल के द्वारा लाया गया था? तो इसमें हमारे राजा राम मोहन राय जी का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था और ये लाया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिक के जरिए। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वह प्रोग्राम कौन सा है जो सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में ट्रांसलेट करता है? तो इस प्रोग्राम का नाम होता है संकलक या फिर इसे हम कंपाइलर कहते हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पानी के मामलों में निम्नलिखित में से कौन सा पॉल्यूटेंट मिनी माता नाम की बीमारी का कारण बनता है? तो ये जो आपका प्रदूषक है इसका नाम होता है मिथाइल मरकरी। क्या नाम है? मिथाइल मरकरी इसका नाम है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि स्टॉक मार्केट इंडिया का प्रमुख नियामक प्राधिकरण कौन है? तो स्टॉक मार्केट ऑफ इंडिया की बात करते हैं, हमारे यहाँ का जो सेबी है वह इसका प्रमुख नियामक प्राधिकरण है। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, ये आपको ध्यान रखना है कि माधवीपुरी बच इसी साल इसकी पहली महिला अध्यक्ष भी बनी है। अगला प्रश्न है कि कौन सा स्टेट है जो कि इंडिया और श्रीलंका को जोड़ता है? तो इस स्टेट का नाम पाक स्टेट है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। तो एक ब्रिटेन के व्यक्ति थे जिनका नाम रॉबर्ट पार्क है, पार्क था, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया था, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 1846 में सिलाई मशीन का जो संशोधित संस्करण था उसके लिए अमेरिका के किस व्यक्ति ने पेटेंट को प्राप्त किया था? तो इसको बनाया था इलियास होवे ने और इसीलिए इसका पेटेंट इलियास होवे के पास में था। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि गीले कचरे को खाद में बदलने की जो प्रक्रिया होती है इसे आप क्या कहेंगे? तो इसे कहा जाता है कंपोस्टिंग। क्या कहा जाता है? कंपोस्ट के तरीके से जो आपके गांव में खाद बनता है, इसी के तरह से हम, इसी तरीके से हम गीले कचरे को खाद में बदलते हैं, तो ऑप्शन कंपोस्टिंग होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्राचीन काल में अवध को किस नाम से जाना जाता था? तो प्राचीन काल में ये जो अवध है इसी को हम लोग कौशल के नाम से जानते थे। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो आपके मछली का दिल होता है, इस मछली के दिल में कितने लोग रह सकते हैं, मतलब कितने चैम्बर का होता है? तो मछली के दिल में आपको टोटल दो चैम्बर देखने को मिलेंगे। ऑप्शन डी होगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, मछलियों के दिल में दो चैम्बर होते हैं, एक आपका एट्रियम होता है, दूसरा होता है वेंट्रिकल। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। उसी प्रकार से एम्फीबियन और रेप्टाइल की बात करते हैं, इसमें आपके तीन चैम्बर होते हैं, चिड़ियों में आपके चार चैम्बर मिलेंगे, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु योग्यता क्या है? तो अगर आप भारत के किसी राज्य का सीएम बनना चाहते हैं तो आपको वहां के विधानसभा का मेंबर होना चाहिए और उसके लिए न्यूनतम योग्यता है 25 साल। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 1923 में तीन स्थिति यातायात सिग्नल, यानी कि जो आप लोग यातायात लाइट देखते हैं लाल, हरा और पीला, उसका पेटेंट किसने करवाया था? तो इसका जो पेटेंट है वो अमेरिका के गैरेट मॉर्गन ने करवाया था। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में कौन सा राज्य सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक था? तो सबसे बड़े गन्ना उत्पादक राज्य की बात करते हैं, इसका नाम है उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा गन्ना होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि गोवा को महाराष्ट्र राज्य के साथ विलय करने का जो विकल्प है वो किस वर्ष दिया गया था? आप सभी को पता होगा कि 19 दिसंबर 1961 को हमारी भारतीय सेना ने गोवा को पुर्तगालियों से आज़ाद कराया था। उसके बाद में उन्नीस सौ सड़सठ का जो साल है उस साल गोवा वालों को ये विकल्प दिया गया था कि अगर आप चाहें तो महाराष्ट्र से मिल सकते हैं, हालांकि ये लोग मिले नहीं थे। फिर 31 मई उन्नीस, उन्नीस सौ सतासी को गोवा को एक पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाता है। तो ध्यान रखेंगे बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि यूनिकोड क्या प्रदान करता है? तो यूनिकोड की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपके हर भाषा के हर चरित्र के लिए एक अद्वितीय कोड देता है, यानी कि unique code for every character of every language, every language. तो ये प्रदान करता है यूनिकोड। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जीपीएस का पूरा नाम क्या है? तो जीपीएस जो कि एक नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है, वैश्विक स्तर पर अमेरिका के द्वारा इसको डेवलप किया गया है और इसका पूरा नाम है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। क्या नाम है? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम इसका नाम है। इसमें आपको टोटल 24 सैटेलाइट मिलेंगी। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। और इसी प्रकार से हमारे भारत का एक रीजनल वाला है जिसका नाम है Indian regional navigation satellite system. तो ये भी आपको ध्यान रखना है, इसे हम लोग नाविक भी कहते हैं। तो ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कांचीपुरम में जो कैलाश नाथर मंदिर है ये किसके शासनकाल के दौरान बनवाया गया था? तो हमारे पल्लव सल्तनत के एक राजा थे जिनका नाम नरसिंह देव था, उन्हीं के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा, नरसिंह नहीं राजसिंह, राजसिंह इनका नाम था जिनके द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। तो सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है कि 1928 में इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग का गठन किसने किया था? तो इसका गठन किया था श्रीनिवास अयंगर ने। किसने किया था? श्रीनिवास अयंगर के द्वारा इसका गठन किया गया था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ आपको संस्थान दिए गए हैं, दूसरे तरफ आपको उसका हेडक्वार्टर दिया गया है। तो केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक में है, बिल्कुल सही है। वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है, ये भी सही है। भारतीय कृषि शोध संस्थान नई दिल्ली में है, ये भी सही है। अगरकर शोध संस्थान की बात करते हैं तो ये आपको मिलेगा पुणे में। कहाँ पर है? पुणे में मिलेगा। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस पंचवर्षीय योजना में हमारी ग्रोथ रेट सबसे ज़्यादा रही थी? तो ये आपकी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना है जो कि 2007 से 2012 तक चली थी। इसमें हमने एक्सपेक्ट किया था 9% ग्रोथ का, लेकिन हमने 8% अचीव किया था, जो कि सभी पंचवर्षीय योजनाओं में सबसे ज़्यादा था। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी फिल्म है जो कि ऑस्कर पुरस्कारों के लिए नामित नहीं हुई है? तो भारत देश से इंटरनेशनल फीचर फिल्म की कैटेगरी में टोटल आपकी तीन फिल्में नामित हुई हैं। सबसे पहले फिल्म मदर इंडिया है उन्नीस सौ सत्तावन में, सलाम बॉम्बे उन्नीस सौ अट्ठासी में और लगान 2001 में। बाहुबली नॉमिनेट नहीं हुई है, तो सी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी बीमारी वायरस जनित नहीं है? तो आपका इबोला, नीपा, डेंगू, ये सारी बीमारियां वायरस से होती हैं, लेकिन अनिद्रा जिसे हम लोग इंसोम्निया कहते हैं, ये आपके सीसी फ्लाई के कारण होती है, यानी कि यह एक प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय रिजर्व बैंक के जो गवर्नर हैं इनका कार्यकाल कितने समय का होता है? तो इनका कार्यकाल होता है तीन प्लस दो सालों का। कितना? तीन साल कार्यकाल होता है, दो सालों को इनको एक्सटेंशन मिलता है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एक तरफ आपको शहर दिया गया है, दूसरी तरफ आपको वास्तुकार का नाम दिया गया है, आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो कोलकाता शहर के जो वास्तुकार हैं जाप चारनाक इनका नाम है, ये बिल्कुल सही है। भुवनेश्वर की बात करें तो कोनिस वर्गर इसके वास्तुकार हैं, बिल्कुल सही है। चंडीगढ़ के ली कार्बुजिए हैं, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन अगर हम लोग रॉक गार्डन की बात करें जो चंडीगढ़ में है, इसके फ्रेडरिक विलियम्स नहीं है, ये आपके गेटवे ऑफ इंडिया के हैं और रॉक गार्डन के हैं नेक चंद सैनी। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एडविन लुटियंस इसमें से किस स्मारक के वास्तुकार नहीं रहे हैं? तो एडविन लुटियन ये एक बहुत बड़े आर्किटेक्ट थे। आपका जो इंडिया गेट है, संसद भवन है, राष्ट्रपति भवन है, इन सभी का डिजाइन इन्होंने ही तैयार किया है। लेकिन गेटवे ऑफ इंडिया का डिजाइन फ्रेडरिक विलियम स्टीवन ने तैयार किया है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि डीवीडी किसका उदाहरण है? तो अगर हम लोग डीवीडी की बात करते हैं तो ये हमारा एक ऑप्टिकल डिस्क है। क्या है? ऑप्टिकल डिस्क है। यहाँ पर ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला चंद्र मिशन है? तो भारत का जो पहला चंद्र मिशन है इसको मंजूरी 2003 में मिली थी, लॉन्च इसको 2008 में किया गया था, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में लोसांग महोत्सव प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है? तो लोसांग महोत्सव की बात करें, ये हर साल आपके सिक्किम में होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान में परिकल्पित भारत के उपराष्ट्रपति किसके जरिए चुने जाते हैं? तो भारत के जो उपराष्ट्रपति होते हैं इनके इलेक्टोरल कॉलेज में दो ही लोग होते हैं, एक तो आपके लोकसभा के मेंबर होते हैं निर्वाचित और राज्यसभा के, तो इसलिए ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, डैश डैश सॉफ्टवेयर कोड का एक टुकड़ा है जो उस प्रोग्राम के साथ किसी समस्या को ठीक करने के लिए सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को स्थापित करने के बाद लागू किया जाता है। तो इस प्रोग्राम का नाम होता है, यानी कि ये जो सॉफ्टवेयर कोड है इसका नाम है पैच। क्या नाम है? पैच नाम है, तो सी ऑप्शन होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 1927 के साइमन कमीशन का बहिष्कार किया गया था क्यों?
तो साइमन कमीशन का बहिष्कार इसलिए किया गया था क्योंकि इसमें जो आपके सात मेंबर थे उनमें कोई भी भारतीय शामिल नहीं था, तो इसीलिए भारतीयों ने इसका विरोध किया था और इसी विरोध के दौरान हमारे जो लाला लाजपत राय हैं उनको चोट भी लग गई थी। तो बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि साहा परमाणु भौतिकी संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो साहा परमाणु भौतिकी संस्थान की बात करें, ये आपको पश्चिम बंगाल में मिल जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार किस वर्ष बना था? तो राइट टू एजुकेशन एक्ट आपका आया था 2009 में और ये लागू हुआ था 1 अप्रैल 2010 से, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो सार्वजनिक चुनाव में मतदान करना, ये आपका कोई भी मोरल ड्यूटी नहीं है, यानी कि फंडामेंटल ड्यूटी नहीं होता है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नासा के कैसिनी मिशन के आंकड़ों के अनुसार वैश्विक महासागर शनि के चंद्रमा की बर्फीली परत के नीचे है, तो आपको बताना है इसका नाम क्या है। तो इसका नाम है एनसेलेडस। क्या नाम है? एनसेलेडस के नीचे आपको ये मिल जाएगा। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक खाद्य श्रृंखला में सबसे बड़ी आबादी है? तो खाद्य श्रृंखला में ये सबसे बड़ी आबादी है और इसका नाम है डीकंपोजर। ध्यान रखिएगा, इसमें आप लोग गलती कर सकते हैं, हो सकता है आपको लगे प्रोड्यूसर, प्राइमरी कंज्यूमर या सेकेंडरी सबसे ज़्यादा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी आपके छोटे मोटे जीव जंतु वगैरह आते हैं वो इसी डिकम्पोजर में आते हैं, क्योंकि यही आपके बेकार चीज़ों को डिकम्पोज करते हैं हमारे अर्थ के ऊपर, तो इन्हीं की संख्या सबसे ज़्यादा है। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो इस प्रकार से हमने 100 और प्रश्नों को डिस्कस कर लिया है और अगर आप लोग इन सारे प्रश्नों को अच्छे से करेंगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप 50 में से सीबीटी 2 में कम से कम 35 से 40 प्रश्न सही कर पाएंगे। तो वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।